गाजा में अब सारे प्रतिरोधी समू एक साथ मिलकर इसराइल के ऊपर तूट पड़े हैं चाहे वो हमास की अलकासिम ब्रिगेड हो अलकुज ब्रिगेड हो या फिर फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद ग्रुप ये सब ही एक नई रणनीती के साथ आईडियाफ के ऊपर हमलावर हैं ये सब ही इसराइली सेना के ऊपर बारूद बरसा रहे हैं और इन हमलों को देखकर अब ऐसा लगता है कि गाजा युद एक ऐसी स्थिती में पहुँच चुका है जहां से इसराइली सेना अब आगे नहीं बढ़ सकी है बलकि उल्टा हमास तुबारा से दोगुनी ताकत के साथ आईडियाफ के ऊपर हावी होता जा रहा है दरसल हमास की सैन निशाखा अलकासिम ब्रिगेड ने मार्स मिलिटरी साइट पर इखटा हो रहे इसराइली सैनिकों के ऊपर शॉर्ट रेन रजून रॉकिट से एक बड़ा हमला किया है और जब ये हमला हो रहा था तो उसी वक्त खान यूनिस के पूर में अलकासिम ब्रिगेड ने इसराइली सैनिकों के जमावने पर एक ड्रोन हमला कर दिया जिसमें इसराइली सैना को भारी नुकसान होने की खबर है वहीं दूसरी तरफ राफा में इसलामिक जिहाद की सैन शाखा अलकुस ब्रिगेड ने दक्षनी राफा के तलल सुल्तान में ताबर तोड तरीके से इसराइली सैनिकों के टैंकों को उड़ा दिया है अलकुस ब्रिगेड का कहना है कि उसने IDF के दो टैंकों पर RPG रॉकेट बरसाए है अलकुस ब्रिगेड ने इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया है अलकुस के इस वीडियो में दिख रहा है कि दूर मलबे के बीच IDF के दो टैंक खड़े हैं जिनके उपर अलकुस के लड़ा के एक खंडर पड़ी इमारत के भीतर से घात लगाते हैं और इसके बाद ये दोनों लड़ा के इस खंडर से निकल कर आगे की तरफ बढ़ते हैं खंडर की छट से इन दोनों टैंकों पर RPG रॉकेट दाग दिये जाते हैं जिसमें जोरदार ब्लास्ट होता है और इस हमले के बाद IDF का एक बुल्डोजर टैंक को खीच कर ले जाता हुआ दिख रहा है इस हमले के बाद उत्तर पूर्व खान यूनिस के अलमारीस स्कूल और अलसमीरी में भी इसराइली सेना प्रवेश करने की कोशिश कर रही थी लेकिन तब ही अलकुज के लड़ाके इन सैनिकों पर भी मोटर गोलो का एक जथा फायर कर देते हैं अलकुज का कहना है कि जब उसने आईडियाफ पर हमला किया तो उसके कुछी देर बाद वहाँ पर आईडियाफ का रेस्क्यू हेलिकॉप्टर उतरता हुँ दिखा अलकुज का कहना है कि उसने नेजजरी मैक्सिस में भी अब्दुलकादिरल हुसैनी ग्रुप के साथ मिलकर इस्राइली सैनिकों पर एक सो साथ एमेम के रॉकेट दागे हैं हालकि इन हमलों के बीच इसराइली सेना की बंध़कों की रहाई को एक तगड़ा जटका लगा है दरसल अलकासिम ब्रिगेट की प्रवक्ता अबु उबैधा का कहना है कि इस लड़ाई के दोरान इसराइल का एक बंधक मारा गया है अबू उबैदा का कहना है कि जिस लड़ाके को उस बंधक की सुरक्षा में लगाया गया था उसी लड़ाके ने इसराइली बंधक की जान ले ली है उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि इसराइली सेना के हमले में उसके दो बच्चे मारे गए थे जिसकी वज़ा से प्रतिशोध खुद की भावना में आकर उसने ऐसा कादम उठाया हाला कि अबू उबैदा ने कहा कि हमारे सिध्धान्त बंधकों के साथ ऐसा बरताव करने की अनुमती नहीं देते हैं और बंधकों की जान को अगर कोई भी खत्रा पैदा होता है तो उसकी जिम्मेदार खुद इसराइली स से नहोगी